Hello everyone, my name is Gulabsha और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel the learners community. I hope आप सभी ठीक होंगे और आप सभी ने अपनी अपनी स्टडी स्टार्ट कर दी होगी और आपने अपनी सेमेस्टर 6 की पॉलिटिकल साइंस कवर कर ली होगी, जिसका नाम है understanding globalization. इस बुक को हम पूरी ही कवर करवा चुके हैं और अगर आपने अभी तक इस बुक की स्टडी स्टार्ट नहीं की है तो आप इस बुक की पूरी स्टडी हमारे चैनल के माध्यम से कर सकते हैं। यहाँ आपको पूरी ही बुक अवेलेबल हो जाएगी। I hope आपने वो चीज़ें देख ली होंगी। अगर नहीं देखी हैं तो आप हमारे चैनल के माध्यम से उन सारी ही वीडियोस को देख सकते हैं। और आज की जो हमारी वीडियो होने वाली है वो सेमेस्टर 6 की पॉलिटिकल साइंस यानी understanding globalization के जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हैं उनके ऊपर होने वाली है। जितने भी हमारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं आज हम उनको डिस्कस करने वाले हैं, जो आपके पेपर के माध्यम से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, यानी आपके पेपर जो कि 2024 में होने वाले हैं उनके पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलिए फिर बिना देरी करे उन सभी क्वेश्चंस को देखते हैं जो कि इस बुक में से आने की उम्मीद है, या फिर ये कहें कि इस बुक में से पूछे जाएंगे या बन सकते हैं। चलिए फिर उन क्वेश्चंस की तरफ चलते हैं। जैसे कि आप सबसे पहला क्वेश्चन देख सकते हैं जो कि हमारा वैश्वीकरण से रिलेटेड है, जिसमें पूछा गया है वैश्वीकरण का अर्थ एकरूपीकरण नहीं है, यानी वैश्वीकरण का जो अर्थ है वो एकरूपीकरण नहीं है। वैश्वीकरण के तकनीकी और सांस्कृतिक आयामों के संदर्भ में कथन को समालोचनात्मक विश्लेषण कीजिए, यानी वैश्वीकरण का जो अर्थ है वो एकरूपीकरण नहीं है। अब इस कथन को आपको तकनीकी और सांस्कृतिक आयामों के माध्यम से इसका विश्लेषणात्मक करना है, यानी इस कथन के ऊपर चर्चा करनी है आपको, सिंपली अर्थों में कहा जाए। या फिर वैश्वीकरण से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आए, सिर्फ लैंग्वेज को घुमा देते हैं और कुछ नहीं होता, सेम ही क्वेश्चन होता है। तो अगर ऐसा वैश्वीकरण से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन क्यों ना आए, आप उसमें ये आंसर लिख सकते हैं, 100% आपको मार्क्स दिए जाएंगे। ठीक है, चलिए फिर हम लोग इसके आंसर को देख लेते हैं कि आप इसका आंसर किस तरीके से लिख सकते हैं। पहले आप लिखेंगे वैश्वीकरण का अर्थ एक रूपीकरण नहीं है, यानी वैश्वीकरण का जो अर्थ है वो एक रूपीकरण बिल्कुल भी नहीं है। यह कथन उन्हीं विचारकों का प्रतिक्रिया है जो विश्व में विविधता की मूल्यवानता को मानते हैं। वैश्वीकरण के तकनीकी और सांस्कृतिक आयामों के संदर्भ में इस कथन को समालोचनात्मक रूप से विश्लेषण किया जा सकता है। अब हम इसका तकनीकी और सांस्कृतिक रूप में किस तरह से समालोचनात्मक विश्लेषण कर सकते हैं उसको देखेंगे। सिद्धांत वैश्वीकरण एक सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक प्रक्रिया है, यानी वैश्वीकरण जो है वो एक सामाजिक, आर्थिक और सांस्कृतिक प्रक्रिया है जिसमें विभिन्न देशों के क्षेत्रों के बीच व्यापार, संचार और सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा दिया जाता है। यह अकेले एक रूपीकरण का माध्यम नहीं है। यानी वैश्वीकरण जो है वो विभिन्न देशों के व्यापार, संचार, सांस्कृतिक आदान प्रदान की जगह है या आदान प्रदान की प्रक्रिया है। ये कोई एक रूपीकरण के माध्यम नहीं है। यहाँ एक चीज़ के बारे में चर्चा नहीं की जाती, बल्कि ये विविधता और समृद्धि को बढ़ावा देने वाली एक तरीका है। यानी ये विविधता और समृद्धि को बढ़ाने का एक तरीका है। जहाँ विविधता होती है वहाँ एक रूपता तो हो ही नहीं सकती, ठीक है। अब नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं, अब इसके कुछ प्रमुख बिंदु हैं। अब प्रमुख बिंदुओं में क्या क्या आप लिख सकते हैं। पहला आप लिख सकते हैं तकनीकी आयाम। अब तकनीकी आयाम में आप वैश्वीकरण को कैसे देख सकते हैं, चलिए देखते हैं। वैश्वीकरण तकनीकी आयामों में वृद्धि देशों के बीच विज्ञान, तकनीकी और उद्योग के क्षेत्र में सहयोग और विनियमन का माध्यम है। यह विभिन्न देशों के विकास के लिए महत्वपूर्ण संकेत है। यानी तकनीकी आयामों से भी वैश्वीकरण बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये विज्ञान और तकनीक को बढ़ाने का एकमात्र साधन होता है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं व्यापारिक आयाम। वैश्वीकरण व्यापारिक आयामों में विभिन्न देशों के बीच व्यापार के संबंधों को मजबूत करता है। यह विभिन्न उत्पादों और सेवाओं की अद्वितीयता को बढ़ावा देता है और व्यापारिक मुद्दों को हल करता है। यानी जो वैश्वीकरण है वो व्यापार को बढ़ावा देता है, जो कि एक देश से दूसरे देश में व्यापार के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं सांस्कृतिक आयाम। वैश्वीकरण सांस्कृतिक आयामों में विभिन्न देशों के बीच सांस्कृतिक आदान प्रदान को बढ़ावा देता है। ये विविधता को समझने और समर्थन करने में मदद करता है। यानी जो सांस्कृतिक आयाम है वो विभिन्न देशों की संस्कृति और जो हमारे सोच विचार हैं और जो हमारा खान पान है उन्हें आदान प्रदान करने में सहायता करता है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं राजनीतिक आयाम। वैश्वीकरण राजनीतिक आयामों में विभिन्न देशों के बीच राजनीतिक सहयोग और संबंधों को मजबूत करता है। यह विभिन्न राष्ट्रों के बीच समझौते और संधियों को संभव बनाता है। यानी वैश्वीकरण जो है वो राजनीति में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, एक देश के दूसरे देश के साथ राजनीतिक स्तर पर अच्छे संबंध बनाने के लिए। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ रही होगी। एंड नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं पॉइंट नंबर 5, शिक्षा आयाम। अब शिक्षा आयाम में कैसे वैश्वीकरण शिक्षा आयाम में विभिन्न देशों के बीच शिक्षा के क्षेत्र में अनुभव और संज्ञान का संचार करता है। यह अंतर्राष्ट्रीय समझौतों के माध्यम से विद्यार्थियों को विश्व के विविधताओं को समझने में अवसर प्रदान करता है। यानी वैश्वीकरण जो है वो शिक्षा आयाम में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, क्योंकि शिक्षार्थी फिर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जाकर अपनी समस्या को समाधान और जो जो चीज़ें होती हैं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की चीज़ों को समझ पाते हैं, उन्हें सीख पाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं समर्थन और अनुगमन। वैश्वीकरण न केवल एकरूपीकरण का सिद्धांत है, बल्कि यह विश्वव्यापी सहयोग और विविधता को समर्थन करता है। इसके माध्यम से देशों के बीच अधिक विश्वासपूर्ण संबंध बनते हैं और समस्या का संयुक्त समाधान होता है। यानी जो वैश्वीकरण है उसकी वजह से सभी देशों के बीच विश्वासपूर्ण संबंध स्थापित होते हैं और वो समस्या का समाधान सटीकता और सही से कर पाते हैं। यानी जो भी समस्या होती है उसका समाधान सटीकता से प्राप्त कर पाते हैं और उसका अच्छे से समाधान प्राप्त कर पाते हैं अगर कोई भी प्रॉब्लम उनके सामने आती है तो। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं। आगे आप इस क्वेश्चन के निष्कर्ष में क्या लिख सकते हैं। देखिए, अगर आप कोई भी क्वेश्चन लिख रहे हैं उसका निष्कर्ष लिखना मत भूलना, क्योंकि निष्कर्ष जो होता है एक महत्वपूर्ण रोल निभाता है हमारे आंसर को अच्छा दिखाने के लिए, ये दिखाने के लिए कि हाँ बच्चा समझदार है, सजग है, ऐसा नहीं है बेवकूफ़ बच्चा है जो एग्जाम में बैठ गया है उसे कुछ नहीं आता। इसीलिए निष्कर्ष लिखना एक अच्छे बच्चे की निशानी होती है कि हाँ वो बच्चा पढ़कर आया है, उसे समझ है आंसर राइटिंग की कि किस तरह से आंसर लिखना है। तो आप इसके निष्कर्ष में लिख सकते हैं वैश्वीकरण का अर्थ एकरूपीकरण नहीं है। इससे हमें पता चलता है वैश्वीकरण जो है वो एकरूपीकरण नहीं हो सकता, बल्कि ये विविधता, सहयोग और समृद्धि को बढ़ावा देने का माध्यम है। यानी ये जो है ये विविधता, समृद्धि, इन सभी को बढ़ावा देने का माध्यम है। इससे समाज में समृद्धि और समानता की प्रक्रिया में सहायता होती है और विश्वव्यापी संबंधों को मजबूती मिलती है। इसलिए वैश्वीकरण को समालोचनात्मक रूप से समझना और समर्थन करना महत्वपूर्ण है। और इसी सभी से पता चलता है कि वैश्वीकरण जो है वो एक रूपीकरण नहीं है और वैश्वीकरण की जो प्रक्रिया है वो विश्व स्तर की है, जहां हम वैश्वीकरण को विश्व स्तर से देख सकते हैं। एंड नेक्स्ट, यहाँ हमारा पूरा क्वेश्चन फिनिश हो जाता है, क्वेश्चन नंबर 1। अब हमारा क्वेश्चन नंबर 2 स्टार्ट होता है। I hope आपको क्वेश्चन नंबर 1 अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर अब भी आपको कोई डाउट रह जाता है या कोई चीज़ समझ में नहीं आती तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगी। ओके, चलिए हम क्वेश्चन नंबर 2 की ओर चलते हैं। आपका क्वेश्चन नंबर 2 पूछ रहा है, क्या आप इस कथन से सहमत हैं कि वैश्वीकरण ने राज्य की संप्रष्टय को शिक्षण कर दिया है? अपने उत्तर के समर्थन में तर्क दीजिए। यानी इसमें भी आपको वैश्वीकरण से रिलेटेड, यानी वैश्वीकरण की जो राज्य की संप्रष्टता को शिक्षण कर देना है, क्या आप इससे सहमत हैं? तो किस तरह से सहमत हैं? इस तथ्य को आपको बताना है कि किस तरह से आप इससे सहमत हैं या असहमत हैं। चलिए फिर देखते हैं। आप इन सभी क्वेश्चंस के आंसर एज it is ही उतार सकते हैं जिस तरह से आप देख रहे हैं, यानी पहले परिचय, फिर थोड़ी सी भूमिका लिखकर निष्कर्ष वगैरह, इसी तरह से आपको लिखना है ताकि आपके मार्क्स जो हैं वो अच्छे आए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं परिचय से। वैश्वीकरण और राज्य की संप्रभुता, आधुनिकता, समय की दो महत्वपूर्ण अवधारणा है। वैश्वीकरण संभावनाओं का समूह है जो देशों की संस्कृति के बीच संबंधों को गहराई और व्यापकता को दर्शाता है, जबकि राज्य की संप्रभुत्वता एक राज्य की शासन क्षमता और नियंत्रणता की स्वतंत्रता को व्यक्त करती है। यानी कि जो वैश्वीकरण है वो किसी भी राज्य की संप्रभुत्वता और आधुनिकता के दोनों ही तरह की अवधारणाओं से मिलकर बना है और जो वैश्वीकरण है वो किसी भी देश के लिए सांस्कृतिक, राजनीतिक सभी पहलुओं में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। वैश्वीकरण और राज्य की संप्रभुत्वता के बीच संबंध का विवेचन करते समय कई तर्क उठाए जाते हैं कि क्या वैश्वीकरण ने राज्य की संप्रभुत्वता को कमजोर कर दिया है। हम इस विवादीय मुद्दे को समझने और विश्लेषण करने के लिए अन्यायपूर्ण प्रभावों के साथ साथ सकारात्मक प्रभावों को भी मूल्यांकन करेंगे। यानी किस तरह से वैश्वीकरण ने राज्य की विवेचना और राज्य की जो प्रभुत्वता है उसको कमजोर किया है या मजबूत किया है, इस चीज पर हम सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही पहलुओं को देखकर इस चीज को समझने का प्रयास करेंगे। चलिए इसको देखते हैं वैश्वीकरण के प्रकार। अब हम देखेंगे वैश्वीकरण के प्रकार किस तरह से ये राज्य को प्रभावित करती है। वैश्वीकरण के प्रकार में हम क्या लिख सकते हैं, चलिए देखते हैं। वैश्वीकरण ने वास्तव में राज्यों के बीच संबंधों को बदल दिया है। यहाँ कुछ मुख्य प्रभाव हैं जो वो इसके तहत आते हैं। यानी वैश्वीकरण जो है उसकी जो राज्य के साथ यानी देश के साथ जो संबंध हैं वो बिल्कुल ही बदल गए हैं। पहले अलग थे, अब अलग हो गए हैं। तो उन संबंधों को कुछ को यहाँ दर्शाया गया है। यानी अब हम उनमें से कुछ को देखने वाले हैं। जैसे कि हमारा पहला आप लिख सकते हैं आर्थिक निर्भरता। वैश्वीकरण के कारण देश अब एक दूसरे पर आर्थिक रूप से अधिक निर्भर हो गए हैं, जिससे उन्हें नीतिगत निर्णय लेने में कम स्वतंत्रता मिलती है, क्योंकि वह अब अन्य देशों के आर्थिक प्रभाव पर भी निर्भर होते हैं। यानी वैश्वीकरण ने कहीं ना कहीं एक देश को दूसरे देश पर आर्थिक रूप से अधिक निर्भर बना दिया है। अब वो आर्थिक रूप से कहीं ना कहीं दूसरे देश पर निर्भर है। जैसे कि अगर हम किसी भी देश से, यानी हमारा इंडिया अगर किसी भी देश से लोन ले ले, अमेरिका से लोन ले ले, तो हमारा देश कहीं ना कहीं अमेरिका पर आर्थिक रूप से निर्भर हो जाएगा। और अब हम कोई भी नीति बनाने से पहले अमेरिका से एक बार पूछेंगे क्या वो सही है या नहीं, हमारे देश के लिए वो सही है या नहीं, तो हम कहीं ना कहीं अमेरिका के नीचे आ गए। यानी ये कहें कि अमेरिका का दबाव हम पे पड़ेगा, कहीं ना कहीं अमेरिका की चीज़ें हमें स्वीकार करनी पड़ेंगी। तो इस वजह से वैश्वीकरण ने कहीं ना कहीं आर्थिक प्रभाव को बढ़ावा दिया है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं बहुराष्ट्रीय निगमों का प्रभाव। बहुराष्ट्रीय निगमों की शक्ति बढ़ गई है, जिसका अधिकार राज्यों की नीतियों पर प्रभाव डालने में होता है। यानी बहुराष्ट्रीय निगम जो होते हैं उनकी शक्तियां कहीं ना कहीं बढ़ती हुई दिखाई देती हैं, जिनका जो अधिकार होता है, जिनका अधिकार राज्यों की नीतियों पर प्रभाव डालने में होता है। यानी उनका जो अधिकार हो गया है वो राज्य की जो इतनी भी नीतियां होती हैं उन पर कहीं ना कहीं प्रभाव डालती हुई वो हमें दिखाई देती हैं। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं।
नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय संगठनों का प्रभाव, यानी जो हमारे अंतर्राष्ट्रीय संगठन है उनका प्रभाव ज्यादा हो गया है। किस तरह से देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय संगठनों की भूमिका बढ़ गई है, जैसे कि संयुक्त राष्ट्र और विश्व व्यापार संगठन, जिनका उद्देश्य राज्यों की नीतियों को प्रभावित करना था। यानी अब हम देख सकते हैं कि जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो भूमिका थी वो कहीं ना कहीं बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। जो अंतर्राष्ट्रीय संगठन थे, अंतर्राष्ट्रीय विश्व बैंक, अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी IMF, इन सभी की भूमिका कहीं ना कहीं बढ़ती हुई अब हमें दिखाई दे रही है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वैश्वीकरण को बढ़ावा मिल रहा है, वैश्वीकरण को अपनाया जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं मानवाधिकार और पर्यावरणीय चिंताएं। इन मुद्दों पर सामूहिक क्रियाओं की आवश्यकता को बढ़ावा मिला है और इसमें राज्यों की उनकी सीमाओं पर पार कार्रवाई करने के लिए प्रेरित किया गया है। यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो चिंताएं होती हैं, अंतर्राष्ट्रीय स्तर की जो सामूहिक क्रियाएं होती हैं, उनमें भी बढ़ोतरी हमें देखने को मिली है। अब हम देखेंगे वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव, यानी वैश्वीकरण के जो अच्छे प्रभाव होते हैं उनके ऊपर अब हम चर्चा करने वाले हैं। चलिए फिर बिना देरी करे वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभावों के ऊपर चर्चा करते हैं। यद्यपि वैश्वीकरण के कुछ नकारात्मक प्रभाव हैं, लेकिन इसके सकारात्मक प्रभाव भी उपलब्ध हैं। यानी वैश्वीकरण के नकारात्मक प्रभाव हैं तो उसके सकारात्मक प्रभाव भी उपलब्ध हैं। कोई भी चीज़ क्यों ना हो, अगर उसका पॉजिटिव पॉइंट है तो नेगेटिव भी ज़रूरी होता है। इसीलिए अगर कोई भी चीज़ अच्छी है तो बुरी भी ज़रूर होती है। अब इसके बुरे पॉइंट हैं तो अच्छे भी ज़रूरी होंगे। ऐसा नहीं है कोई भी चीज़ सिर्फ बुरी ही हो, उसके अच्छे और बुरे दोनों ही पॉइंट होते हैं। बस देखने का नज़रिया होना चाहिए और देखने की सही नज़र होनी चाहिए। अब हम इसके सकारात्मक प्रभावों को देखने वाले हैं कि वैश्वीकरण के सकारात्मक प्रभाव कौन कौन से होते हैं। पहला आप लिख सकते हैं सहयोग और समन्वय। वैश्वीकरण ने सहयोग और समन्वय को बढ़ावा दिया है, जो राज्य के बीच साझा हितों के मुद्दों पर सहयोग करने में मदद करता है। यानी वैश्वीकरण जो है इसने सहयोग को बढ़ावा दिया है, जो कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। अब हम विश्व स्तर पर एक दूसरे के सहयोग करते हैं, एक दूसरे को बढ़ावा देते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है किसी भी देश को अपना विकास करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं अंतर्राष्ट्रीय कानूनों का विकास। वैश्वीकरण ने अंतर्राष्ट्रीय कानूनों के विकास को प्रोत्साहित किया है, जो राज्यों के बीच संघर्षों को हल करने में सहायक होते हैं। यानी वैश्वीकरण की वजह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जो कानूनी व्यवस्था थी उसमें भी सुधार आया। कहीं ना कहीं जो अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर कानूनी व्यवस्था होनी चाहिए थी वो अब लागू हो रही है, क्योंकि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी कानून होने चाहिए जो कि हमें अंतर्राष्ट्रीय स्तर के जो मुद्दे होते हैं, जैसे कि आतंकवाद हुआ, वैश्वीकरण हुआ या फिर ग्लोबलाइजेशन हुआ, इन सभी मुद्दों से लड़ने में मदद करता है, जो कि हमारे अंतर्राष्ट्रीय स्तर के मुद्दे होते हैं। इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय कानून का भी होना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं।
आगे आप इसमें लिख सकते हैं नेक्स्ट पॉइंट, ज्ञान और प्रौद्योगिकी का आदान प्रदान। वैश्वीकरण ने ज्ञान और प्रौद्योगिकी के आदान प्रदान को सुगम बनाया है, जिससे राज्यों को अपनी क्षमताओं को विकसित करने में मदद मिली है। यानी वैश्वीकरण की वजह से जो ज्ञान होता है उसका आदान प्रदान बढ़ गया है। अब कोई भी व्यक्ति एक देश में रहकर दूसरे देश की लैंग्वेज, वहाँ का जो रहन सहन है, वहाँ के जो विचार हैं, उन्हें आसानी से सीख सकता है। अब एक देश से दूसरे देश लोग कॉलेज जाते हैं, शिक्षा ग्रहण करने जाते हैं, कैसे? वैश्वीकरण की वजह से। तो एक देश से दूसरे देश में ज्ञान का जो वो आदान प्रदान हो रहा है वो भी कहीं ना कहीं वैश्वीकरण का उदाहरण है। अब हम इसका निष्कर्ष देख लेते हैं कि आप इसके निष्कर्ष में क्या लिख सकते हैं। विश्व में बदलाव का संघर्ष आज वैश्वीकरण और राज्य की संप्रभुत्वता के संबंध में हो रहा है। इस संबंध में नकारात्मक और सकारात्मक प्रभाव दोनों हैं। यानी अब हम वैश्वीकरण के सकारात्मक और नकारात्मक दोनों ही प्रभावों को देख सकते हैं। लेकिन विश्व के उत्थान के लिए विश्व के साथ नए और समृद्ध तकनीकों का अनुसंधान करने की आवश्यकता है। यानी विश्व को आगे बढ़ाने के लिए जो वैश्वीकरण है उसके जो अच्छे और नए नए आवश्यक, नए नए समर्थन है, नए नए अनुसंधान है, उनकी आवश्यकता है। राज्य को अपनी संप्रभुत्वता को बनाए रखने के लिए सहयोग और समन्वय के अधिक महत्व को समझना और उन्हें नई चुनौतियों का सामना करने के लिए तैयार होना आवश्यक है। यानी राज्य यानी यहाँ देश की बात हो रही है कि किसी भी देश को अपनी संप्रभुत्वता को बनाए रखने के लिए और समस्याओं को समाधान करने के लिए नई नई चुनौतियों का सामना करने की आवश्यकता है और नई नई चुनौतियों का किस तरह से सामना किया जाए इसलिए तैयार होने की भी आवश्यकता है। I hope आपको सेकंड क्वेश्चन भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ चलते हैं। और आपका जो क्वेश्चन नंबर थर्ड है वो है वैश्विक अधिशासन के साधन के रूप में संयुक्त राष्ट्र की भूमिका और उसके प्रमुख अंगों की उपयुक्तता का परीक्षण कीजिए। यानी वैश्विक अधिशासन के माध्यम या वैश्विक अधिशासन के साधन के रूप में जो संयुक्त राष्ट्र है उसकी क्या भूमिका है और उसके प्रमुख अंगों के बारे में भी आपको इसमें बताना है। तो आप पहले परिचय डालकर इसको लिख सकते हैं। परिचय में हम क्या लिख सकते हैं? वैश्विक अधिशासन में संयुक्त राष्ट्र का महत्वपूर्ण योगदान है। यानी वैश्विक अधिशासन के रूप में हम संयुक्त राष्ट्र का एक महत्वपूर्ण योगदान देख सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र वैश्विक संकटों और समस्याओं का समाधान करने के लिए विश्व समुदायों को एकत्रित करने का माध्यम है। इसके माध्यम से कई साधनों को स्थापित किया गया है जो आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक मामलों में संयंत्र करने में सहायक है। यानी संयुक्त राष्ट्र जो है वो एकजुट करता है पूरे विश्व को और एक ही मुद्दे या फिर एक ही समस्या का समाधान करने में, किसी भी समस्या का समाधान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है।
और ये आर्थिक, सामाजिक और राजनीतिक मामलों में भी एकत्रित संयंत्रित करता है ताकि सभी जो देश हैं वो एक साथ एक पटल पर आ सकें। अब हम संयुक्त राष्ट्र की भूमिका के बारे में चर्चा करने वाले हैं कि संयुक्त राष्ट्र की क्या भूमिका है। चलिए फिर बिना देरी करे इसकी भूमिका के ऊपर चर्चा करते हैं। फर्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं आर्थिक और सामाजिक परिषद। इन परिषदों की मुख्य उपाधियों में विकास, शिक्षा, स्वास्थ्य और मानवाधिकार शामिल हैं। यह परिषद द्वारा आयोजित किए जाने वाले कार्यक्रम और योजनाएं वैश्विक समृद्धि की दिशा में काम करती हैं। यानी ये जो हमारी आर्थिक और सामाजिक परिषद है इसमें हम शिक्षा, विकास, स्वास्थ्य और मानवाधिकार की जो शांति, मानवाधिकार से रिलेटेड जितने भी कानून नियम होते हैं इन सभी को देख सकते हैं जो कि सुचारू रूप से चलाए जाते हैं ताकि सभी का विकास किया जा सके। अब आप लोग नेक्स्ट पॉइंट इसमें लिख सकते हैं महासभा, जो कि एक महत्वपूर्ण अंग होती है संयुक्त राष्ट्र का। संयुक्त राष्ट्र की महासभा विश्व स्तरीय निर्णय लेने और विश्व समस्याओं पर वार्ता करने के लिए महत्वपूर्ण है। इसमें हर सदस्य देश का एक मत होता है जिसमें संयुक्त राष्ट्र की नीतियों का निर्धारण होता है। यानी महासभा जो होती है वो विश्व स्तर पर निर्णय लेने के लिए होती है और इसमें सभी देशों का एक मत होता है, यानी कोई भी सभी देशों के पास एक वोट का अधिकार होता है इसमें। और संयुक्त राष्ट्र के सभी अंगों को अच्छे से पढ़ने के लिए आप हमारे चैनल की इस वीडियो को चेकआउट कर सकते हैं, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगी पूरी प्लेलिस्ट का, तो आप पूरी प्लेलिस्ट को चेकआउट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट पॉइंट अब हम देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा सचिवालय। संयुक्त राष्ट्र का सचिवालय नई नीतियों को अंगीकृत करने और संचार को संगठित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। यानी कोई भी नई नीतियां बनाई जाएं और उनका अंगीकृत करना हो तो उसमें सचिवालय महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं सुरक्षा परिषद। इसका कार्य विश्व शांति और सुरक्षा की रक्षा करना है और यह विभिन्न संघर्षों और संगठनों को समाधान करने में सक्षम है। यानी सुरक्षा परिषद जो है वो शांति स्थापित करना और सुरक्षा को बनाए रखने का काम होता है इसका। नेक्स्ट पॉइंट चलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं पॉइंट नंबर 5, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय। इसका मुख्य उद्देश्य अंतर्राष्ट्रीय विवादों के न्यायिक समाधान को प्रदान करना है। यानी अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर जितने भी समस्या होती है, जितने भी मुद्दे होते हैं, उनका न्याय करना, उनको सॉल्व करना ही अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का कार्य होता है। अब हम नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। इसमें आप क्या नेक्स्ट हेडिंग बना सकते हैं। नेक्स्ट हेडिंग आपकी बनेगी संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख अंगों की उपयुक्तता। यानी संयुक्त राष्ट्र के प्रमुख जो अंग हैं इनकी उपयुक्तता क्या है, क्यों जरूरी है, इनकी क्या जरूरत है, क्यों बनाए हैं हमने ये सभी अंग। अब हम इनके बारे में चर्चा करने वाले हैं। फर्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं संयुक्त निर्णय लेना। संयुक्त राष्ट्र की भूमिका से संयुक्त महासभा और सुरक्षा परिषद विश्व के लिए महत्वपूर्ण निर्णय लेती हैं जो विभिन्न राष्ट्रों के बातचीत को संयंत्र करती हैं। यानी जो संयुक्त निर्णय लेने के लिए ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है संयुक्त राष्ट्र के सभी अंग, क्योंकि महासभा जो होती है और सुरक्षा परिषद जो होती है वो निर्णय लेती है और सभी देशों को उन्हें लागू करवाती है, सभी देशों पर उन्हें लागू करवाती है, ताकि सभी देशों के बीच में जो वाद विवाद है उसको नियंत्रित किया जा सके, उन्हें कम किया जा सके। इसीलिए भी ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। दूसरा पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं, विकास के क्षेत्र में सहायता। आर्थिक और सामाजिक परिषद विकास के क्षेत्र में विभिन्न देशों की मदद करती है, जिससे गरीबी और असमानता को कम किया जा सके। यानी विकास के क्षेत्र में भी बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है ये अंग, जो कि आर्थिक और सामाजिक परिषद जो है वो किसी भी देश को विकास करने में मदद करती है, उसे किस तरह से आगे बढ़ाया जा सके इस बात पर चर्चा करती है। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं संघर्ष के समाधान। सुरक्षा परिषद और महासभा राष्ट्र के बीच विवादों और संघर्षों का समाधान करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी किसी भी देशों के बीच में, किन्हीं भी दो देशों के बीच में अगर संघर्ष चल रहा है तो वहाँ सुरक्षा परिषद और महासभा उस संघर्ष को खत्म करने का प्रयास करती हैं और शांति स्थापित करने का प्रयास करती हैं। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं न्यायिक समाधान। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय न्यायिक समाधान के माध्यम से विवादों को सुलझाता है जो अन्यथा संघर्ष और संघर्ष का कारण बन सकते हैं। यानी कोई भी ऐसे कारण क्यों ना हो जो फ्यूचर में या भविष्य में संघर्ष का कारण बन रहे हों, तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय उन्हें न्यायिक रूप से सुलझाने का कार्य करता है ताकि विश्व स्तर पर शांति स्थापित हो सके। अब आप इसमें नेक्स्ट हेडिंग लिख सकते हैं, उपसंगतता का परीक्षण। अब हम इसमें देख सकते हैं, अब हम इसमें क्या लिख सकते हैं, चलिए देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र के संगठनों के माध्यम से अनेकों राष्ट्रों को एक साथ आने का अवसर मिला है। यानी संयुक्त राष्ट्र संगठन की वजह से अनेक राज्य ऐसे हैं या अनेक देश ऐसे हैं जो एक साथ मिलकर आए हैं। जैसे कि आप G20 देख सकते हैं, गैट देख सकते हैं, ये सभी क्या हैं, ये संयुक्त राष्ट्र संगठन की वजह से बनने वाले संगठन हैं, ताकि वह आपस में साझा हितों के लिए साथ काम कर सके, यानी साझा हितों के साथ काम कर सके, एकजुट हो सके और अपनी शक्ति, अपने ये जो विचार हैं उनका आदान प्रदान कर सके। इन समस्याओं के समाधान में विश्व के विभिन्न क्षेत्रों में समस्याओं का समाधान किया जा सकता है, जैसे कि विकास, असुरक्षा और मानवाधिकार। इसके अलावा इन संगठनों के माध्यम से विभिन्न राष्ट्रों के बीच संबंध मजबूत किए जा सकते हैं, जो विश्व शांति और सुरक्षा के लिए महत्वपूर्ण है। हम ये कह सकते हैं कि कहीं ना कहीं जो संयुक्त राष्ट्र है वो विश्व में शांति स्थापित करने में, विश्व का विकास करने में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। चलिए अब हम इसके निष्कर्ष को देख लेते हैं कि आप इसके निष्कर्ष में क्या लिख सकते हैं। संयुक्त राष्ट्र के साधन और प्रमुख अंगों की उपयुक्तता विश्व के विकास और सुरक्षा में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी हम ये कह सकते हैं कि संयुक्त राष्ट्र के सभी अंग और जो इसकी उपयुक्तता है वो विश्व में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हुई हमें दिखाई देती है। इन संगठनों के माध्यम से विश्व समुदायों को एकत्रित किया जा सकता है। यानी यही जो संगठन है यानी ये जो संगठन है ये विश्व स्तर पर सभी को एकत्रित करता है, इकट्ठा करता है और विभिन्न समस्याओं का समाधान किया जा सकता है और जितनी भी समस्याएं हैं उनसे लड़ा जा सकता है, क्योंकि एक व्यक्ति या एक देश किसी समस्या से नहीं लड़ सकता, लेकिन जब वो एक साथ मिल जाए तो वो किसी भी समस्या से लड़ सकते हैं, जिससे सामाजिक और आर्थिक समृद्धि को प्राप्त किया जा सकता है। और जब सभी देश एक साथ मिल जाते हैं तो वो किसी भी ऊंचाई तक पहुंच सकते हैं, चाहे वो सामाजिक हो, आर्थिक हो, राजनीतिक हो, कोई भी समृद्धि क्यों ना हो, वो उसे प्राप्त कर सकते हैं। ये आप लोग निष्कर्ष में लिख सकते हैं। I hope आपको क्वेश्चन नंबर 3 भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी हमारे क्वेश्चन नंबर 4 की तरफ। आपका क्वेश्चन नंबर 4 है, विकासशील देशों को जलवायु परिवर्तन से अत्यधिक संकट का सामना करना पड़ता है, जबकि विकसित देश आमतौर पर कम असुरक्षित और अधिक लचीले होते हैं। उपयुक्त उदाहरण द्वारा कथन का मूल्यांकन कीजिए। यानी कि जो जलवायु परिवर्तन है उसकी वजह से जो विकासशील देश हैं उन्हें ज़्यादा कठिनाई का सामना करना पड़ता है अकॉर्डिंग टू विकसित देश। विकसित देशों को कम सामना करना पड़ता है। क्यों, इस बात पर आपको चर्चा करनी है, क्योंकि जो विकसित देश हैं वो तो लचीले हैं पर विकासशील देश तो नहीं है अभी, तो उन्हें किस तरह से ज्यादा समस्या का सामना करना पड़ता है, इस बात पर आपको इस क्वेश्चन में टिप्पणी करनी है। चलिए फिर बिना देरी करे इस क्वेश्चन की शुरुआत करते हैं। विकासशील देश और जलवायु परिवर्तन, असमानता और भेदभाव। अब हम इसके परिचय को देख लेते हैं। जलवायु परिवर्तन ग्रह के लिए एक गंभीर खतरा है जिसके प्रभाव हर देश को महसूस होता है। यानी जो जलवायु परिवर्तन है वो किसी एक देश के लिए नहीं है, वो पूरी पृथ्वी यानी पूरे ग्रह के लिए ही है और ये एक खतरे के रूप में होता है जिसका प्रभाव सभी देशों पर कहीं ना कहीं पड़ता है। हालांकि विकासशील देशों को इस संकट का सामना करने में अत्यधिक कठिनाई का सामना करना पड़ता है, जबकि विकसित देश आमतौर पर कम असुरक्षित और अधिक लचीले होते हैं। यानी जो विकासशील देश हैं उन्हें ज़्यादा संकट का सामना करना पड़ता है जब हम जलवायु परिवर्तन की बात करते हैं अकॉर्डिंग टू विकसित देश। विकसित देशों को कम समस्याओं का सामना करना पड़ता है। यह असमानताएं कई कारणों के कारण हैं, यानी ये जो असमानताएं पैदा हुई हैं इसके बहुत सारे कारण हैं, जिसमें सामाजिक आर्थिक विकास का स्तर, बुनियादी ढांचे की कमजोरी, संसाधनों की कमी और राजनीतिक अस्थिरता शामिल है। यानी ये जो अंतर पैदा हुआ है विकासशील और विकसित देशों में, तो इसका कारण ही सामाजिक आर्थिक विकास का स्तर, बुनियादी ढांचे की कमजोरी और संसाधनों की कमी और राजनीतिक अस्थिरता हो सकती है, या ये कहें है। चलिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं। आगे अब हम देखेंगे असमानता के प्रमुख बिंदु, यानी किस तरह से ये असमान है, इसके क्या प्रमुख बिंदु हैं। अब हम उन सभी बिंदुओं को देखने वाले हैं। पहला आप लिख सकते हैं आर्थिक बोझ, आर्थिक बोझ। जलवायु परिवर्तन से होने वाले नुकसान जैसे कि बाढ़, सूखा और तूफान विकासशील देशों के लिए भारी आर्थिक बोझ होता है। यानी जो आर्थिक बोझ है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जब हम सूखा देखते हैं या फिर बाढ़ तूफान देखते हैं, तो विकासशील देशों के लिए ये आर्थिक रूप से बहुत बड़ा बोझ बन जाता है। उदाहरण के लिए आप देख सकते हैं 2010 में पाकिस्तान में आई बाढ़ से देश में $10 बिलियन से अधिक का नुकसान हुआ, जिससे बुनियादी ढांचे को काफी भारी नुकसान हुआ, फसलें नष्ट हुई और लाखों लोग विस्थापित हुए। यानी हम उदाहरण के तौर पे पाकिस्तान का उदाहरण ले सकते हैं, जब 2010 में वहां पर बाढ़ आ गई थी और वहां पर 10 बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ था। देखिए कितनी बड़ी संख्या है, कितने ज़्यादा पैसों का नुकसान हो गया था, फसलें बर्बाद हो गई थी और लोगों को विस्थापित भी होना पड़ा था। नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं खाद्य सुरक्षा। अब खाद्य सुरक्षा किस तरह से, चलिए देखते हैं। जलवायु परिवर्तन कृषि उत्पादन को नकारात्मक रूप से प्रभावित करता है, जिससे खाद्य सुरक्षा और भुखमरी का खतरा बढ़ जाता है। विशेष रूप से अफ्रीका में, जहां कृषि अर्थव्यवस्था का आधार है। जलवायु परिवर्तन से सूखा और अनियमितता वर्ष पर्यटन, खाद्य उत्पादन में गिरावट और खाद्य कीमतों में वृद्धि हो जाती है। यानी कहीं भी खाद्य में कोई भी नकारात्मक प्रभाव देखने को मिले तो वहाँ भुखमरी जैसी स्थितियां पैदा हो जाती हैं। उदाहरण के रूप में आप अफ्रीका का उदाहरण लिख सकते हैं, जहाँ आर्थिक रूप में यानी ये कहेंगे कृषि अर्थव्यवस्था में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हुई दिखाई देती है। नेक्स्ट पॉइंट आप इसमें लिख सकते हैं जल संसाधन। जलवायु परिवर्तन से जल संकट गहराता है, जो विकासशील देशों के लिए विशेष रूप से महत्वपूर्ण है, जहां पानी पहले से ही दुर्बल हो। उदाहरण के लिए भारत, जो दुनिया की दूसरी सबसे अधिक आबादी वाला देश है, पहले से ही पानी की कमी का सामना कर रहा है। जलवायु परिवर्तन के कारण सूखे की बढ़ती घटनाओं से और ये समस्या और भी बदतर हो जाती है। यानी जल से समस्या जब भी पैदा होती है वहां पर सूखे जैसी समस्या देखने को मिलती है। उदाहरण के लिए आप भारत का उदाहरण ले सकते हैं, जो कि पहले से ही दुनिया भर में दुनिया का सबसे बड़ा जनसंख्या वाला देश है। हमारे देश में पहले से ही पानी की कमी हम देख सकते हैं और सूखा और पड़ जाए तो ऐसी सिचुएशन बहुत ज़्यादा क्रिटिकल हो जाती है, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट कर देती है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं स्वास्थ्य। जलवायु परिवर्तन से संबंधित स्वास्थ्य समस्या जैसे कि मलेरिया, डेंगू बुखार और हीटवेव विकासशील देशों में अधिक प्रचलित है। गर्मी से संबंधित बीमारियों जो जलवायु परिवर्तन से बढ़ रही हैं, विकासशील देशों में ये पहले से ही कमजोर स्वास्थ्य प्रणाली पर दबाव डाल रही हैं। यानी जलवायु परिवर्तन की वजह से जो बीमारियां पैदा हो जाती हैं जैसे कि मलेरिया, डेंगू बुखार, हीटवेव, ये सभी जो हैं ये कहीं ना कहीं विकासशील देशों के आर्थिक रूप से, स्वास्थ्य रूप में बहुत ज़्यादा प्रभाव देखने को मिलता है इनकी वजह से, और उनकी जो स्वास्थ्य प्रणाली होती है उस पर दबाव देखने को मिलता है।
नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं बुनियादी ढांचे की कमजोरी। विकासशील देशों की अक्सर कमजोरी बुनियादी ढांचा होता है, जो अन्य जलवायु परिवर्तन के अनुकूल बनाने और आपदाओं का सामना करने में बाधा डालता है। उदाहरण के लिए कई विकासशील देशों में सड़क, पुल और बिजली ग्रिड अप्रचलित और जलवायु परिवर्तन से जुड़ी चरम मौसम घटनाओं के प्रति संवेदनशील है। यानी विकासशील देशों की जो ढांचा होता है या ये कहें बुनियादी ढांचा होता है, वो कमज़ोर होता है और कहीं ना कहीं ये जलवायु परिवर्तन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। और सड़क हो गए, पुल हो गए, इनका जो निर्माण होता है वो कहीं ना कहीं सही नहीं हो पाता क्योंकि बुनियादी ढांचा सही नहीं है। तो ये कहीं ना कहीं विकासशील देशों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता हुआ दिखाई देता है। I hope आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब आप इसमें 6 पॉइंट यानी पॉइंट नंबर 6 लिख सकते हैं, संसाधनों की कमी। कहीं ना कहीं जो विकासशील देश हैं उनके पास संसाधनों की कमी भी हम महसूस कर सकते हैं। विकासशील देशों में जलवायु परिवर्तन से लड़ने और अनुकूलन के उपयोग को लागू करने के लिए आवश्यक वित्तीय और तकनीकी संसाधनों की कमी है। यह उन्हें विकसित देशों की तुलना में जलवायु परिवर्तन के प्रति अधिक असुरक्षित बनाते हैं, जिसके पास उन चुनौतियों का सामना करने के लिए अधिक संसाधन हैं। यानी कहीं ना कहीं जो विकासशील देश हैं वो विकसित देशों से पीछे रह जाते हैं क्योंकि उनके पास संसाधनों की कमी है और संसाधनों की कमी ही है जो उन्हें जलवायु परिवर्तन से लड़ने में सहायता नहीं दे पाती और वो पीछे रह जाते हैं विकसित देशों से। ठीक है, विकासशील देश। अब हम इसके उदाहरण के रूप में देख सकते हैं किस तरह से, चलिए देखते हैं इसके कुछ उदाहरण हैं। पहला आप लिख सकते हैं बाढ़, जो कि 2022 में पाकिस्तान में आई विनाशकारी बाढ़ ने देश को भारी नुकसान पहुंचाया, जिससे 1700 से अधिक लोग मारे गए। बुनियादी ढांचे को $30 बिलियन से अधिक का नुकसान हुआ और 33 मिलियन लोग प्रभावित हुए। यह बाढ़ जलवायु परिवर्तन के कारण चरम मौसम घटना का एक उदाहरण है, जिससे विकासशील देशों की कमजोरियों को उजागर किया। यानी हम पाकिस्तान में आई बाढ़ का उदाहरण देख सकते हैं, जो कि विकासशील देशों की कमजोरी की वजह से ही ऐसा हुआ कि उन्हें $30 मिलियन का नुकसान झेलना पड़ा और 33 मिलियन लोग इससे प्रभावित हुए थे। नेक्स्ट हम लोग सूखे का उदाहरण देख सकते हैं। अफ्रीका में कई हिस्सों में लगातार सूखा पड़ रहा है, जिससे खाद्य असुरक्षा और भुखमरी का खतरा बढ़ रहा है। यानी हम सूखे को देख सकते हैं अफ्रीका का उदाहरण लेकर, जहां पर जो सूखा है उसकी वजह से जो खाद्य असुरक्षा है वो कहीं ना कहीं पैदा हो रही है और भुखमरी जैसी स्थितियां पैदा हो रही हैं। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं इथोपिया में 2021 का सूखा इस बात का एक ज्वलंत उदाहरण है, जिसके कारण लाखों लोगों को भोजन की कमी का सामना करना पड़ा और विस्थापित होना पड़ा। यानी इथोपिया में भी 2021 में हम लोग सूखे की स्थिति को देख सकते हैं और जिसकी वजह से बहुत सारे लोगों को विस्थापन जैसी स्थिति से गुजरना पड़ा, यानी अपने स्थान को छोड़कर दूसरे स्थान पर जाना पड़ा।
नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं समुद्री तट का कटाव। कई प्रशांत द्वीप राष्ट्रीय समुद्री तट के कटाव और बढ़ते समुद्री जल स्तर से गंभीर रूप से प्रभावित हैं। यानी समुद्री तट के कटाव का भी कहीं ना कहीं हम लोग जलवायु परिवर्तन के अंतर्गत देख सकते हैं, जिसकी वजह से गंभीर समस्या देखने को मिल रही है। उदाहरण के लिए किरीबाती जैसी देशों को जलवायु परिवर्तन के कारण पूरी तरह से जलमग्न होने का खतरा है, जिससे उनकी आबादी का विस्थापित होने के लिए मजबूर होना पड़ेगा। यानी ऐसी स्थिति है जहां पर वो जो देश हैं वो कहीं ना कहीं जलमग्न हो रहे हैं, यानी जल में डूबते हुए, समुद्र में डूबते हुए दिखाई दे रहे हैं और वहाँ की जो जलवायु, वहाँ की जो आबादी है उसे विस्थापन जैसी स्थिति से गुजरना पड़ेगा और उन्हें कहीं दूसरी जगह जाना पड़ेगा रहने के लिए। नेक्स्ट आप इसमें लिख सकते हैं विकसित देशों की स्थिति। अब हम देखेंगे विकसित देशों की स्थिति कैसी है। विकसित देश जलवायु परिवर्तन से उतनी असुरक्षित नहीं है जितने विकासशील देश हैं। यानी विकसित देशों पे इतना प्रभाव नहीं पड़ता जितना विकासशील देशों पे जलवायु परिवर्तन का प्रभाव देखने को मिलता है। उनके पास मजबूत अर्थव्यवस्था, बेहतर बुनियादी ढांचा, उन्नत प्रौद्योगिकी और अधिक संसाधन हैं जो उन्हें जलवायु परिवर्तन से लड़ने और अनुकूलन के लिए बेहतर स्थिति में रखते हैं। यानी उनके पास जो है अच्छी अर्थव्यवस्था है, बेहतर बुनियादी ढांचा है और अच्छी सुविधा है, जिसकी वजह से उन्हें जलवायु परिवर्तन का इतना खतरा नहीं होता। हालांकि इसका मतलब ये नहीं है कि विकसित देश जलवायु परिवर्तन से पूरी तरह से अछूते हैं, वह भी चरम मौके घटनाओं, समुद्री जलस्तर वृद्धि और अन्य जलवायु परिवर्तन प्रभावों का अनुभव करते हैं। यानी उनके पास ये सारी सुविधा है, पर इसका मतलब ये नहीं हो जाता कि वो जलवायु परिवर्तन जैसी भयानक चीज़ों से बचे रहेंगे, वो अछूत रहेंगे। नहीं, उन्हें भी कहीं ना कहीं इन चीज़ों का सामना करना पड़ता है। ठीक है, अब हम लोग इसका निष्कर्ष देख लेते हैं कि आप इसके निष्कर्ष में क्या लिख सकते हैं। चलिए देखते हैं। जलवायु परिवर्तन एक वैश्विक संकट है, लेकिन इसके प्रभाव असामान्य रूप से वितरित होते हैं। विकासशील देश जलवायु परिवर्तन के प्रति अधिक संवेदनशील और कम लचीले होते हैं, जिसके कारण वह आर्थिक नुकसान, खाद्य असुरक्षा, स्वास्थ्य समस्याओं और विस्थापन जैसी गंभीर चुनौतियों का सामना कर रहे हैं। यानी हम ये कह सकते हैं जो वैश्वीकरण है वो एक ऐसी समस्या है जो विश्व स्तर पर सभी को प्रभावित करती है, लेकिन वो विकासशील देशों को ज़्यादा प्रभावित करती है क्योंकि उनके पास ना तो लचीलापन है ना ही इतनी सारी सुविधाएं हैं, जिसकी वजह से वो आर्थिक, खाद्य और स्वास्थ्य और कई तरह की अन्य चुनौतियों का सामना करते हैं। विकसित देशों के पास जलवायु परिवर्तन से लड़ने और अनुकूलन के लिए अधिक साधन है, लेकिन वह भी इसके प्रभावों से अछूते नहीं है। जलवायु परिवर्तन से निपटने के लिए अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और विकास और देशों से और विकसित देशों से विकासशील देशों की वित्तीय और तकनीकी सहायता प्रदान करना आवश्यक है। यानी विकासशील देश यानी विकसित देश भी कहीं ना कहीं इन सारी समस्याओं को सामना करते हैं, कहीं ना कहीं इन सारी समस्याओं को देखते हैं, चाहे उनके पास सारी सुविधाएं हैं पर वो भी कहीं ना कहीं इन सारी समस्याओं को देख पाते हैं। और इन सारी समस्याओं से लड़ने के लिए हमें विकसित देश और विकासशील देशों को आपस में लाना होगा, आपस में एकजुट करना होगा, ताकि इन सभी समस्याओं का समाधान किया जा सके। I hope आपको क्वेश्चन नंबर 4 भी अच्छे से समझ में आ गया होगा। चलिए फिर आगे बढ़ते हैं।